Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम फुल फ्लेयर्ड anarkaliskirt की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने सवा दो मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की विड्थ है फिफ्टी सिक्स इंच। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है और ये इस कपड़े की चौड़ाई है जो फिफ्टी सिक्स इंच की है। तो यहाँ पर ये हमारी फोल्ड साइड है। अभी हम इसको फोर फोल्ड करेंगे तो इस तरह से उठाकर हमें इसको फोल्ड करना है। तो ये हो जाएगा हमारा फोर फोल्ड। तो देखिए यहाँ पर ये ओपन साइड है, ये फोर लेयर्स है और ये फोल्ड साइड है। अभी हमें इसको एक बार और फोल्ड करना है तो ये हो जाएगा हमारा एट फोल्ड। तो अच्छे से फोल्ड कर लेंगे, बीच में कोई भी सिलवट ना रहे। तो इस तरह से हमें कपड़े को एट फोल्ड में रखना है। अभी हम इस पे मार्किंग करेंगे। तो इसकी जो लेंथ है वो हमने फोर्टी इंच की ली है। अभी यहाँ पर हम साढ़े तीन इंच पे मार्क करेंगे। तो स्मॉल मीडियम लार्ज साइज़ के लिए आपको साढ़े तीन इंच पे मार्क करना है। XL double XL triple XL size के लिए आपको फोर इंच पे मार्क करना है। ये स्टैंडर्ड साइज़ है सभी के लिए। और उसके बाद सेम निशान हम इसके अपोजिट साइड में लगा लेंगे साढ़े तीन इंच का। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पे जो फोल्ड है इसको हमें कट करना है। यहाँ पे भी फोल्ड साइड को हम कट कर लेंगे और सभी कलियों को हम सेपरेट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने सभी कलियों को सेपरेट कर लिया है। तो ये हमारी आठ कलियाँ हैं फ्रंट के लिए और ये हमारी आठ कलियाँ हैं बैक के लिए। तो अभी हम इन कलियों को अटैच करेंगे। तो एक साइड की कलियों को हम साइड में रख लेंगे। तो एक कली को लेंगे। अभी कली में एक सीधी साइड है और एक तिरछी साइड है। तो इस तरह से हम इसको खींच के चेक करेंगे तो खिंचाव आएगा। तो ये हमारी तिरछी साइड है और सीधी साइड में हमारी खिंचाव नहीं आता है, तो मतलब ये हमारी सीधी साइड है। इस तरह से सीधी साइड और तिरछी साइड को हमें पहचान लेना है। अभी यहाँ पर सीधी साइड से हमें सीधी साइड को ही मिलाना है और इसे इसके ऊपर उल्टा रख के सिलाई लगा देनी है।
और अभी तिरछी साइड में हमें तिरछी साइड को मिलाना है इस तरह से और इसे इसके ऊपर उल्टा रख के सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से आठ कलियाँ हम जोड़ लेंगे फ्रंट के लिए और आठ कलियाँ हम बैक के लिए जोड़ लेंगे। तो हमने आठ कलियाँ फ्रंट के लिए अटैच कर ली है और आठ कलियाँ हमने बैक के लिए अटैच कर ली है। तो इसका घेरा देखिए बहुत ही ज़्यादा आया है anarkaliskirt का। अभी हम बेल्ट अटैच करेंगे। तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो विड्थ है वो फोर इंच की है और इसकी जो लेंथ है वो इसके बराबर हमने ली है। अभी स्ट्रिप को हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और इसको स्टिच कर लेंगे। और सेम इसी तरह से अभी हम दूसरा पार्ट लेंगे बैक का और इसके लिए भी हमने सेम स्ट्रिप ली है। तो इस स्ट्रिप को भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। तो हमने स्ट्रिप को स्टिच कर लिया है। अभी हमें स्ट्रिप को सीधी साइड में टर्न करना है और सेम इसी तरह से हमने बैक पार्ट के लिए भी स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी दोनों पार्ट्स को हमें एक दूसरे के ऊपर रखना है, सीधी साइड दोनों की अंदर की तरफ रखनी है और उसके बाद हमें दोनों साइड में सिलाई लगा देनी है। तो हमने दोनों साइड में सिलाई लगा दी है। तो इस तरह से ये हमारे दोनों पार्ट्स अटैच हो गए हैं। अभी हम पट्टी को फोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले एक हाफ इंच का फोल्ड करेंगे, उसके बाद जो सिलाई लगाई है उसी के ऊपर इसको रखते हुए स्टिच करेंगे। तो हमने इस तरह से बेल्ट को स्टिच कर लिया है और यहाँ पे थोड़ा सा ओपन रखा है, इसमें से हम इलास्टिक डालेंगे। तो ये हमने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो लेंथ है वो ट्वेंटी एट इंच की है। जितना आपका कमर का साइज़ है उससे दो इंच माइनस करके लेना है। अभी हम एक सेफ्टी पिन लेंगे और पिन को इलास्टिक में लगाएँगे और इलास्टिक को हम इसके अंदर से पास करेंगे। तो एक तरफ से डालते, डाल के हमें दूसरी तरफ से इसको बाहर निकाल लेना है। तो हमने इलास्टिक को डाल दिया है। अभी हम इसको ओवरलैप करके सिलाई लगाएँगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी हमें इलास्टिक को अंदर करना है।
और इस तरह से इसको खींचना है और यहाँ पे हम स्टिच कर लेंगे। तो जो हमने ओपन छोड़ा था उसको हमने स्टिच कर लिया है। अभी इसको खींचते हुए हम इसके बीच में एक सिलाई लगा लेंगे और इसके बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर लेना है।